Hello guys, welcome back my to channel. हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी लोग का स्वागत है। आज मैं बात कर रही हूँ wrinkle eyebrow razor. The skin protection stainless steel safety cover is use to protect women's delicate and sensitive skin. Eyebrow razor जो है स्टेनलेस सेफ्टी कवर तीन पीस के साथ आपको मिल जाता है ये razor. ये हमारे skin protection stainless steel safety cover का इस्तेमाल महिलाओं की नाजुक और संवेदनशील त्वचा की रक्षा के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। ये देख सकते हैं मैंने रिंकल eyebrow razor लिया है। इसकी जो प्राइस है वह मात्र इक्कीस रुपये का मैं परचेज कर ली हूँ। इसका इस्तेमाल करने से हमारा आईब्रो ब्यूटीफुल और सुंदर दिखने लगता है। इस eyebrow razor में खास बात यह है कि गाइस इसमें पीछे सब कुछ दिखा हुआ है, लिखा हुआ है कि आप कैसे इसका इस्तेमाल करेंगे। यहाँ पीछे आप कवर पे देख सकते हैं कैसे मतलब यूज इसको करना है, सब आपको दिख जाएगा। मैं आपको बता देती हूँ कि टिंकल eyebrow razor में एक महिला की संवेदनशील त्वचा की रक्षा करने और शेविंग के दौरान ब्लेड को बहुत बारीकी से काटने से रोकने के लिए प्रत्येक ब्लेड से जुड़ा एक स्टेनलेस स्टील सुरक्षा कवर होता है। यहाँ तक कि नौसिखिया भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, सुरक्षित रूप से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यानी कि ये जो है even beginners can easily and safely use it, इसको एक बिगिनर्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं। को eyebrow razor को पचास सेल्सियस डिग्री से नीचे रखना है। गाइस फाइनली आप देख सकते हैं मेड इन चाइना, यह चाइना का माल है। इसकी आप जान लेते हैं सावधानी। गाइस भंडारण करते समय सीधी धूप और नमी से आप बचें इसका इस्तेमाल करने के बाद। तो फाइनली गाइस देख सकते हैं इसकी ओपनिंग कुछ इस तरह से है। इसमें आपको तीन सेफ यानी तीन razor मिल जाता है। तो गाइस चलिए मैं एक razor निकाल लेती हूँ। फाइनली गाइस ये आपको पाँच छः महीने के लिए छुट्टी हो जाता है अगर आप एक बार ले लेते हैं तो। तो गाइस फाइनली आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से मैंने इसके कैप यानी टोपी को वो निकाल ली हूँ। इसको टोपी को हटाने के बाद मैं अपने आईब्रो पर इसको अप्लाई करने वाली हूँ। तो फाइनली गाइस देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको मिल जाता है जो कि razor है। razor के पीछे स्टेनलेस लगा हुआ है जो कि बहुत ही हमारे स्किन के लिए सुरक्षा है। तो गाइस फाइनली इसको हम कुछ इस तरह से नीचे की तरफ करते हुए अपना आईब्रो सेट करेंगे। खास बात यह है गाइस इसमें स्टेनलेस लगा हुआ है जो कि ये ब्लेड जो है वह बारीकी से आपके स्किन से जो बाल हैं उसको निकालता है। मैंने गाइस ऑलरेडी पहले से ही अपने स्किन में मॉइस्चराइज़र क्रीम अप्लाई कर ली हूँ। अगर आप मॉइस्चराइज़र क्रीम अप्लाई नहीं किए हैं तो आप स्विंग क्रीम लगा सकते हैं। स्विंग क्रीम को लगाने के बाद आप इस ब्रश का razor का इस्तेमाल करें। आपको शेविंग क्रीम लगाने के बाद अगर आप अप्लाई करेंगे इस razor को अपने स्किन पे तो आपका स्किन जो है वह कटेगा नहीं, अच्छी तरीके से आपकी आईब्रो शेप में बन जाएगा। और इसे गाइस बच्चों की पहुंच से दूर रखें, नहीं तो आपके बच्चे को नुकसान पहुंच सकता है। तो गाइस फाइनली देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हम अपने फोरहेड्स को भी क्लीन कर लेंगे, साफ़ कर लेंगे।
तो गाइस देख सकते हैं आपको ये बाल दिख रहे होंगे कुछ इस तरीके से आपके छोटे छोटे से लेके बड़े बड़े सभी बाल निकल जाते हैं। तो फाइनली गाइस मेरा एक तरफ का आईब्रो जो है वह बन गया है और मैं दूसरे तरफ का भी आईब्रोज अपना सेट कर रही हूँ, बना रही हूँ। तो कुछ इस तरह से आप आसानी और एकदम पाँच मिनट में गाइस आप अब घर बैठे अपने आईब्रो को सेट कर सकते हैं, बना सकते हैं। पार्लर जाने की झंझट से दूर रहें गाइस, पार्लर जाने की छुटकारा आपको घर पे मिल जाता है। पार्लर से अच्छा भी गाइस आप घर पे अपने आईब्रो को शेप कर सकते हैं, जैसा भी चाहे सीधा टेढ़ा जैसा भी शेप देना चाहें आप घर पे ही अपने आईब्रो को शेप दे सकते हैं। इससे गाइस खास बात यह भी है कि आपको थोड़ा सा भी हल्का सा भी दर्द महसूस नहीं होता है। मेरा गाइस यही रिकमेंड रहेगा कि आप एक बार इसका इस्तेमाल यूज करिए और मेरे को कमेंट बॉक्स में बताइए कि इसका यूज कैसा रहा। बहुत लोग गाइस इसको फेशियल razor के नाम से भी जानते हैं, इसको फेशियल razor का नाम भी दिया गया है क्योंकि गाइस इससे छोटे-छोटे बाल जो हैं वह बारीकी से निकल जाते हैं। जब हम अपने स्किन पे फेशियल करवाते हैं तो हमारे स्किन पे जो बाल रहते हैं वह सुनहरे कलर के रंग के हो जाते हैं, रेड कलर के। तो आप इस razor से बाल को निकाल लीजिए, इसके बाद आप स्किन पे अपने अप्लाई करिए फेशियल। तो फाइनली गाइस देख सकते हैं मेरा जो लुक है वह पूरा हो गया है। इसके बाद हम इसमें अप्लाई करेंगे पेंसिल। तो गाइस आप कोई भी आईब्रो पेंसिल ले सकते हैं। आईब्रो पेंसिल से अपने आईब्रो पे लगा लीजिए। इसके बाद हम लेंगे एक स्पूली। स्पूली के मदद से हम अपने आईब्रो को सेट कर देंगे ताकि जो भद्दा भद्दा सा दिख रहा है वह अच्छे तरीके से सेट हो जाए आईब्रो पे। तो गाइस फाइनली आप देख सकते हैं हम स्पूली की सहायता से अपने आईब्रो को फाइनली कुछ इस तरीके से साफ़ कर लेंगे, क्लीन कर देंगे, अच्छी तरीके से इसको सेट कर देंगे। तो गाइस फाइनली लुक आप देख सकते हैं मेरा हो गया है पूरा। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर फ्रेंड्स एक लाइक कर दीजिएगा। इसके बाद गाइस मैं अप्लाई कर ली हूँ बिंदी, क्योंकि बिंदी के बिना जो है कि विवाहित लेडीज़ जो हैं औरतें, उनका श्रृंगार अच्छा नहीं लगता है। तो फाइनली गाइस कुछ इस तरीके से मैंने अपने चेहरे को यानी कर लिया है रेडी स्किन को।